पाठ सत्रह। सरल, सरलता और सहृदयता। वह नौकर बचपन से उनके घर में काम करता, कर रहा था। अब वह बूढ़ा हो गया था। उसके, उसने घर के बच्चों को उनकी उंगली पकड़कर चलना सिखाया। अब वे बच्चे बड़े हो गए थे। वे बच्चे ऊँचे ऊँचे पदों पर पहुँच गए थे। पर इस बूढ़े काका के प्रति सबके मन में स्नेह और सम्मान की भावना थी। सब उन्हें अपने परिवार का एक सदस्य समझते थे। परिवार वाले चाहते थे कि बूढ़े काका अब काम काज करना बंद कर दें और शेष जीवन आराम से गुजारें, पर वे नहीं मानते थे। वे घर की साफ़ सफ़ाई, झाड़ू पोछा तथा कामों की, कामों में सब देखभाल खुद किया करते थे। एक दिन बूढ़े काका अपने बापू के पढ़ने के कमरे की सफ़ाई कर रहे थे। अपने बापू के एक एक सामान को उठाते, उसकी धूल पोंछते और उसे यथास्थान रख देते। अचानक न जाने कैसे उनके हाथ से एक बहुत कीमती कलमदान छूट गया। कोई साधारण कलमदान नहीं था, वो कारीगरी का उत्कृष्ट एक नमूना था, बहुत कीमती था, दुर्लभ था। बूढ़े काका टूटे हुए कलमदान को एकाएक देख रहे थे। उन्हें कुछ सूझा ही नहीं कि अब वो क्या करें। उन्होंने उसको चुपचाप वहीं रख दिया, मेज पर रख दिया। पर वे बहुत घबरा गए थे। बापू आए तो वे उसे कुछ बोल ही नहीं पाए और वो डांटने लग गए एकदम से। ऐसा कीमती कलमदान तो अब कहीं नहीं मिलेगा, कितना दुख होगा बापू को। यही सोचकर उनका दिल बैठा जा रहा था, बहुत घबरा रहे थे। सायंकाल जब बापू आए और भोजन के उपरांत अपने कमरे में पहुँचे ही थे कि उनकी नज़र टूटे हुए कलमदान पर पड़ी। वे इतने कीमती कलमदान को टूटा हुआ देखकर बहुत दुखी हुए। उन्होंने उठाया, उन्होंने उसे उठाया तो देखा उसके दो टुकड़े हो हो चुके थे। उन्होंने बूढ़े काका को आवाज़ दी, काका काका। बूढ़े काका ने डरते हुए प्रवेश किया। ये कलमदान ये कलमदान किसने तोड़ा? मुझसे टूट गया। कैसे? उन्होंने उत्तर फिर पूछा, कैसे टूट गया? मैं सफ़ाई कर रहा था कि अचानक टूट गया। जानते हो ये कितना कीमती था? ऐसा दूसरा कलमदान कहाँ मिलेगा? बूढ़े काका सिर नीचा किए हुए सुनते रहे।
अब खड़े खड़े मेरा मुँह क्या देख रहे हो? जाओ यहाँ से। वो बहुत नाराज़ थे। और हाँ कल से मेरे पढ़ने के कमरे की सफ़ाई मत करना। बूढ़े काका सिर नीचा करे हुए वहाँ से चुपचाप चले गए। आँखों में आँसू बहने लगे। पहले अपने बापू से उन्हें कभी भी ऐसे डांट नहीं खानी पड़ी थी। रात हो गई। बापू अपने बिस्तर पर लेटे लेटे सोने की कोशिश कर रहे थे, पर ना जाने क्यों आज नींद आने का नाम ही नहीं ले रही थी। उनका मन अशांत था। वे रह रहकर अपने कलमदान बूढ़े काका और उनके प्रति अपने व्यवहार के बारे में सोच रहे थे। बचपन से ही ये काका हमारे यहाँ काम कर रहे हैं। उन्हों, इन्होंने तो मुझे उंगली पकड़कर चलना सिखाया है। क्या उनके प्रति मेरा ये कठोर व्यवहार उचित था? क्या एक कलमदान एक व्यक्ति के सम्मान से अधिक कीमती है? अगर गलती से उन, उनसे वह कीमती कलमदान टूट भी गया है तो क्या हुआ? यदि वह मुझसे गिर गया होता। वो कहने लगे कि यदि अगर मेरे हाथ से ही गिर जाता तो मैं क्या करता? कितनी सेवा की है उन्होंने हमारी। वो ऐसा लेटे लेटे सोच रहे थे। कभी शिकायत का कोई मौका नहीं दिया, पर आज मैंने उन पर इतना क्रोध किया। क्या ये सा, सारी सेवा पर पानी फेर दिया? इस तरह के अनेक सवाल बापू के मन में उठते और उनका मन अधीर हो उठता। रात काफ़ी हो चुकी थी। बापू ने बूढ़े काका को आवाज़ दी। बूढ़े काका भी सो नहीं रहे थे। वे अपनी गलती को याद करके आँसू बहा रहे थे। अचानक बापू की आवाज़ सुनकर उन्होंने आंसुओं को पोंछा और वे डरते डरते बापू के कमरे की ओर जाने लगे। परंतु काका ने देखा बापू उन्हीं की ओर आ रहे हैं। काका की घबराहट और बढ़ गई। वे सोचने लगे, शायद बापू का गुस्सा अभी ठंडा नहीं हुआ है। काका सिर नीचे करके खड़े हो गए। काका मुझे माफ़ कर दो, मैं अपने व्यवहार पर शर्मिंदा हूँ। अचानक बापू के मुँह से निकला। बूढ़े काका उनके मुँह की ओर देखते रह गए। इतना बड़ा आदमी और एक छोटे से नौकर से माफ़ी मांग रहा है। वह बापू के पैरों में गिरकर माफ़ी मांगने को झुके ही थे कि बापू ने उन्हें बीच में ही रोक दिया। काका, क्या आप मुझे क्षमा नहीं करेंगे? बापू बोले, जब तक आप मेरे सिर पर हाथ रखकर नहीं कहेंगे कि आपने मुझे क्षमा कर दिया, मुझे चैन नहीं मिलेगा। बूढ़े काका की आँखों में आंसुओं की झड़ी लग गई। उन्होंने बापू के सिर पर हाथ रख के कहा, कहना पड़ा अच्छा चलो, मैंने अपने बापू को माफ़ कर दिया। बच्चों, क्या तुम जानते हो ये बापू कौन थे? ये बापू थे भारत के प्रथम राष्ट्रपति राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद।
ये घटना तब की है जब वे राष्ट्रपति भवन में थे और उनके एक पुराने बूढ़े सेवक से उनका एक बेशकीमती कलमदान टूट गया था, जो उन्हें किसी बड़े आदमी ने उन्हें उपहार में दिया था। जरा सोचो, भारत के राष्ट्रपति होकर वे इतने उदार, सहृदय और विनम्र थे, घमंड तो उन्हें छू तक भी ना गया था।